हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with math में। फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है, प्रत्येक दिन मैं आपके लिए एक static GK का टॉपिक लेकर आता हूं, जिसमें प्रत्येक दिन कोई ना कोई एक स्टेट के बारे में आपको पूरी जानकारी देता हूं। इसके पहले मैं जो है तो मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, इधर ये राजस्थान, इधर पंजाब, ये हरियाणा, चंडीगढ़ और ये उत्तराखंड और इधर ये बिहार, इन स्टेटों की पूरी जानकारी मैं अपनी क्लासेस में दे चुका हूं। यदि आपने उन क्लासेस को नहीं देखना है, देखा है, उसकी जो है तो प्लेलिस्ट मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा, वहां से जाकर भी आप उन क्लासेस को देख ले सकते हैं। उन क्लासेस को भी देखिएगा, क्योंकि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये क्लासेस भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आज जो मैं जिस स्टेट के बारे में आपको बताने वाला हूँ वो है गुजरात। गुजरात स्टेट के बारे में आज की हमारी क्लास में पूरी जानकारी दी जाएगी। आइए आपको सबसे पहले देखते हैं बेसिक फैक्ट जो है तो गुजरात का बेसिक फैक्ट के बारे में आपको देखते हैं। देखिए, ये जो गुजरात है, गुजरात ये कब जो है तो स्टेट बना था, बना था फर्स्ट मई नाइनटीन सिक्सटी, एक मई उन्नीस सौ साठ को गुजरात जो है तो भारत का राज्य का दर्जा प्राप्त किया था। इसकी जो राजधानी है क्या है, इसकी राजधानी गांधीनगर है और नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट इसमें थर्टी थ्री है और governor Acharya Devvrat, chief minister Vijay Rupani, high court Gujarat high court, chief justice Vikram Nath, member of legislative assembly मतलब विधानसभा की जो यहाँ पर सीटें हैं वन एट्टी टू हैं और लोकसभा की ट्वेंटी सिक्स और राज्यसभा की यहाँ पर ग्यारह सीटें हैं। आप एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये भी चीज़ें फैक्ट इंपॉर्टेंट हैं, आप इन चीज़ों को भी याद रखिएगा। यदि गुजरात की आप बाउंड्री के बारे में देखना चाहते हैं तो गुजरात की बाउंड्री कहाँ कहाँ से टच होती है, तो देखिए गुजरात की जो बाउंड्री है तो कहाँ से, राजस्थान से टच होती है, जो कहाँ का है नॉर्थ ईस्ट में दमन एंड दीव से टच होती है जो, और देखिए साउथ में दादरा नगर हवेली से और महाराष्ट्र से, साउथ वेस्ट में मध्य प्रदेश से, मध्य प्रदेश से भी इसकी बाउंड्री टच होती है। ईस्ट में एंड अरेबियन सी से, इसके जो देखिए अरेबियन से कहाँ से, ये अरेबियन सी से भी इसकी बाउंड्री टच होती है और पाकिस्तान से भी इसकी बाउंड्री टच होती है वेस्ट में। ये आप याद रखिएगा, मतलब आप ये बता जाए तो जो गुजरात की बाउंड्री है वह किस किस स्टेट से टच हो रही थी। गुजरात की बाउंड्री कौन सी, ये राजस्थान से एक हुआ, दमन और दीव ये दो हुआ, दादरा नगर हवेली मध्य प्रदेश और पाकिस्तान सिंध, यहाँ से जो है तो इसकी गुजरात की बाउंड्री टच हो रही। आइए आपको इसको मैप में दिखा देता हूँ जिससे आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाए। देखिए देखिए ये कौन सा है, दमन और दीव ये हुआ। और यहाँ पर ये क्या, ये महाराष्ट्र है, यहाँ पर ये मध्य प्रदेश से यहाँ टच हो रही, ये राजस्थान से इसकी बाउंड्री टच हो रही, और ये एरिया जो है ये ये पाकिस्तान वाला है, यहाँ से पाकिस्तान से ये इसकी ये बाउंड्री टच हो रही है। ये किसकी, ये टच हो रही है गुजरात की, इधर पाकिस्तान से। इधर देखिए अरेबियन सी है, यहाँ पर ये अरब सागर है, यहाँ पर इसकी अरब सागर से बाउंड्री टच हो रही है। और ये कच्छ का रण है, यहाँ पर भी ये ये अभी आप इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो कि आप याद रखिए। यदि इसकी आप गुजरात के बारे में देखते हैं तो यहाँ पर ये इसकी जो है तो क्या है, गांधीनगर जो है तो इसकी जो कैपिटल है तो यहाँ पर गांधीनगर है। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर सूरत है, और इसके अलावा कहाँ देखेंगे आप यहाँ पर बलसाड़ है, यहाँ पर ये भरूच है, ये बड़ोदरा है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट और फेमस शहर हैं। ये देखिए राजकोट है, ये जामनगर है, है गिर ऑफ सोमनाथ, ये जो है तो बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है इस डिस्ट्रिक्ट और शहर हैं, जो कि मैं आपको उनको भी बता दिया हूँ। हाँ, आप इसको बिल्कुल याद रखिएगा क्योंकि ये भी क्वेश्चन एग्जाम में आ सकते हैं। यदि स्टेट के सिंबल के बारे में आप देखना चाहते हैं तो देखिए स्टेट के एनिमल एशियाटिक लाइन ए है, और स्टेट का जो बर्ड है तो कौन सा है, ग्रेटर फ्लेमिंगो, ये स्टेट का बर्ड है। और ये मैरी गोल्ड जो है तो यहाँ स्टेट का फ्लावर है। फ्रेंड्स ये जो है तो मैरी गोल्ड एक और स्टेट का जो है तो क्या है, है स्टेट फ्लावर है। वो आप बताइएगा, मैं जो है तो आपको पिछले क्लासों में मैं बता चुका हूँ कि ये मैरी गोल्ड किस क्लास का, किस स्टेट का और जो है तो राष्ट्रीय राष्ट्रीय क्या है, राष्ट्रीय पुष्प है। आप बताइए कि देखते हैं कि आपको कितना याद रहता है मेरी पुरानी क्लासेस के बारे में। आप कमेंट बॉक्स में यदि आपको जानकारी होगी तो ज़रूर बताइएगा। अब देखिए यदि यहाँ पर हिस्ट्री आप गुजरात की यदि हिस्ट्री देखते हैं तो क्या बताया, गुजरात वन वन ईयर तक सेंट्रल एरिया ऑफ इंडस वैली, ये बताया गया है कि गुजरात जो है तो सिंधु घाटी सभ्यता का मुख्य केंद्रीय भाग हुआ करता था। एक भाग हुआ था जो तो गुजरात था, सिंधु सभ्यता का क्या था, एक भाग हुआ था। देखिए और इसमें क्या है, इसमें सिंधु घाटी से लोथल, धौलावीरा और गोला धौरा धौराओं जैसे प्राचीन महासागरी शहर शामिल हैं। चालुक्य वंश ने 1960 से 1243 तक गुजरात पर शासन किया था। जो चालुक्य वंश था यहाँ पर शासक सबसे पहले किसका था, चालुक्य वंश का था। चालुक्य वंश ने यहाँ पर 1960 से 1243 तक गुजरात पर शासन किया था। एग्जाम में कैसे क्वेश्चन आ सकते हैं इस पे देखिए, एग्जाम में यह क्वेश्चन आ सकता है कि गुजरात पर कौन से शासक ने शासन किया, तो वहाँ पर आ जाता है जो ये चालुक्य वंश है। इसी तरह से आप चार ऑप्शन दे देगा, उसमें आपको बताना रहेगा इसमें कौन से से शासक वहाँ पर किए थे, तो आप वहाँ पर ईजिली अब बता लेंगे। देखिए यहाँ पर महान मराठा शासक छत्रपति शिवाजी दक्षिणी गुजरात में सूरत पर सोलह में पहले और फिर सोलह पर हमला किया था। यहाँ पर किसने, महाराणा प्रताप ने क्या किया था, सूरत पर सोलह और सोलह बहत्तर में शिवाजी ने जो है तो सूरत पर क्या किया था, हमला किया था। ये आप याद रखिएगा।
ये एग्जाम पॉइंट आप आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि जो छत्रपति शिवाजी थे, जो यहाँ पर हमला सूरत में किए थे, वो किसके विरुद्ध किए थे। या आपको देखते हैं आपको कितनी हिस्ट्री आती है। यदि आपको हिस्ट्री नहीं आती उसके भी क्लास में आगे लगाऊंगा। देखिए अब आगे देखिए, गुजरात के पहले सीएम जीव कौन थे? जीवराज नारायण। और गुजरात के पहले जो फर्स्ट गवर्नर गुजरात के कौन थे? नवाज नवाज जंग जो थे यहाँ के फर्स्ट गवर्नर थे। आप एग्जाम के पॉइंट आपसे ये दो चीज़ें जो पार्ट है ये आपको देखो मैं डार्क में किया हूँ, इसीलिए कि आप इसको याद रखिएगा, क्योंकि एग्जामों में पूछा जा सकता है, किसी भी स्टेट का पूछ सकता है उसके फर्स्ट सीएम या फर्स्ट गवर्नर कौन थे, क्योंकि ये जो है तो थोड़ा क्वेश्चन क्या होता है टफ करता है एग्जामिनर। ये तो हमेशा क्वेश्चन आता है किसका, सीएम और गवर्नर का, हमेशा कोई भी एग्जाम दोगे एक न एक क्वेश्चन ही आएगा। लेकिन जब क्वेश्चन को टफ करता है एग्जामिनर तो क्या कर देता है, जैसे एनटी यदि ग्रुप डी में क्वेश्चन आएगा तो इस समय प्रेजेंट टाइम पर पूछेगा कि गुजरात के कौन है, मुख्यमंत्री कौन है। और यदि वही क्वेश्चन NTPC में आएगा तो NTPC में क्या पूछ देगा, गुजरात के पहले सीएम कौन थे। और ग्रुप डी में क्या पूछेगा, जो प्रेजेंट टाइम पर है। ये होता है NTPC और पूछ वही चीज़ें रहा है, तो थोड़ा ये एग्जामिनर घुमाता है। ये चीज़ें आप बिल्कुल याद रखिएगा। यदि आप जाग्रफी के बारे में देखना चाहते हैं तो इसका जाग्रफी यदि देखेंगे तो गुजरात स्टेट के है western coast of India with coastalling of सोलह सौ। ये बता रहा है कि गुजरात गुजरात भारत के पश्चिम तट पर स्थित है राज्य, जिसका समुद्र तट कितना है, सोलह सौ किलोमीटर है। आप ये याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा जाता है भारत का कौन सा स्टेट है जो कि समुद्र तट से सबसे ज़्यादा अपनी रेख सीमा रेखा करता है, तो वहाँ पर कौन सा हो जाएगा, यह देखिए गुजरात। गुजरात की सीमा रेखा कितनी है, सोलह सौ किलोमीटर है। ये आप याद रखिएगा। यह क्षेत्रफल या क्या है, ये देखें fifth largest state of India area, area के हिसाब से कौन सा है, पा, सब पांचवा सबसे बड़ा भारतीय राज्य है। और जनसंख्या के हिसाब से कौन सा है, नौवां। ये जो है तो एरिया के हिसाब से पांचवा स्टेट है और जनसंख्या के हिसाब से नौवां स्टेट है गुजरात। ये चीज़ें आप याद रखिएगा। साबरमती गुजरात की सबसे बड़ी नदी है, जिसके बाद ताप्ती है। हालांकि नर्मदा राज्य के माध्यम से इसके मार्ग में सबसे लंबी दूरी तय करती है। देखिए ये जो है तो यदि इसमें सबसे बड़ी नदी कौन सी है, साबरमती जो है तो गुजरात की सबसे बड़ी नदी है। और जो है तो ये ताप्ती भी वहाँ की एक नदी है। ये क्वेश्चन आप याद करिएगा। साबरमती आश्रम का नाम आपने सुना होगा, वो किसका आश्रम था, ये कमेंट बॉक्स में आप बताइएगा। सरदार सरोवर परियोजना जो है तो किस नदी पर है, नर्मदा नदी पर है, जो प्रायद्वीपीय भारत की प्रमुख नदियों में से एक है। जो जो प्रायद्वीपीय भारत भारत ये क्वेश्चन पूछा जाता है। देखिए सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पर है, फर्स्ट क्वेश्चन ये बनता है, तो आप वहाँ पर क्या बताएंगे, वह नर्मदा नदी पर बना है। और जो प्रायद्वीपीय भारत की यदि नदियों के बारे में पूछे जाते हैं, इन नदियों में से कौन सी भारत की प्रायद्वीपीय भारत की नदियाँ हैं और कौन सी प्रायद्वीपीय की नहीं है, तो वहाँ पर कौन सा आप क्वेश्चन बताएंगे, वहाँ पर जो है तो नर्मदा का नाम आप लिखेंगे। गिरनार सबसे ऊंची चोटी है, सापुतारा राज्य का एकमात्र हिल स्टेशन है। जो है तो गिरनार, ये ये क्वेश्चन भी एग्जामों में पूछे जाते हैं, सबसे ऊंची चोटी, सबसे कम चोटी, ये भी ये आपको इस टॉपिकों में वही चीज़ें इंक्लूड की गई जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप ये एग्जाम में बिल्कुल ये सीधे डायरेक्टली क्वेश्चन एग्जामों में पूछे जाते हैं। सबसे ऊंची चोटी कौन सी है या सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पर ऐसी है। देखिए कच्छ का रण थार रेगिस्तान में स्थित एक मौसमी दलदली खारा मिट्टी है। क्या बताया जाए, जो कच्छ का रण है थार रेगिस्तान में स्थित मौसमी दलदली क्या है, दलदली खारा मिट्टी है, जो कच्छ का रण कहाँ पर है, गुजरात में स्थित है। अब आगे देखिए यहाँ पर क्या बताया गया है, देखिए यहाँ पर जो गुजरात में जो चौदह फोर्टीन नंबर का जो है तो विधानसभा का जो इलेक्शन हुआ था 2017 से में हुआ था 14 दिसंबर को। और इसमें क्या हुआ था, इसमें the election was result of incumbent Bharatiya Janata Party जो है तो यहाँ पर क्या हुई थी, वो है काफ़ी ज़्यादा वोटों से यहाँ पे विजयी हुई थी, उसकी सरकार बनी थी। देखिए कितने थे, बीजेपी के थे वन जीरो थ्री, एक सौ तीन उसकी सीट आई थी, और कांग्रेस की बहत्तर और बीटीपी इसकी जो है तो दो सीटें आई थी। विजय रूपानी जो है तो यहाँ के चीफ मिनिस्टर चुन लिए गए थे। ये देखिए विजय रूपानी साहब का आपको दिख रहा होगा अच्छे से, देखिए ये ये विजय रूपानी साहब हैं जो कि यहाँ के प्रेजेंट टाइम पर चीफ मिनिस्टर हैं, वहाँ पर चीफ मिनिस्टर बनाए गए थे। ये कौन सी पार्टी से बिलोंग करते हैं, ये बीजेपी पार्टी से बिलोंग करते हैं। ये क्वेश्चन आप याद रखिएगा क्योंकि ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है। क्या पूछ लिया जाता है कि इस स्टेट के जो है तो वहाँ उस स्टेट पर कौन सी पार्टी है के सीएम है, याद रखिएगा। और यहाँ पर यदि आप मेजर डैम्स देखे हैं, यहाँ पर जो है तो बांध, यहाँ पर कौन कौन सी बांधे हैं गुजरात के, तो गुजरात की बांधे एक बार आप देख दे, ये देखिए दंतीवाड़ा डैम है। कौन सा डैम है, ये दंतीवाड़ा डैम है, कहाँ पे, वेस्टर्न बनास रिवर पर है, दंतीवाड़ा में है। और जिस ये कौन सा है, बनासकांठा डिस्ट्रिक्ट पर है जो कि गुजरात में स्थित है। कौन सा ये दंतीवाड़ा डैम है, ये चीज़ आप याद रखिएगा, दंतीवाड़ा डैम जो कि बनास रिवर पर। इसके अलावा कौन है, धोली डैम, धोली डैम याद याद रखिएगा जो ये भी गुजरात में है। और ये कौन सा है, धोली धाजा डैम, धोली धाजा डैम है। ये कौन सा है, कमलेश्वर डैम है। एक है सरदार सरोवर डैम। ये देखिए इसमें इंपॉर्टेंट जो चीज़ें हैं ये ये काफ़ी एग्जाम में पूछी गई हैं। और ये ये तो अक्सर एग्जाम पॉइंट ऑफ बेस इतना इंपॉर्टेंट हो चुका है कि आप इसकी बात ही मत कीजिए। ये इतना ज़्यादा भी आरआरबी के जो एग्जाम पिछले हुए थे उसमें इतना ज़्यादा बारे पूछा गया, कम से कम आपको मान के चलो ट्वेंटी ट्वेंटी जो है एग्जाम में ये ट्वेंटी सेट में ये सरदार सरोवर डैम के बारे में पूछा गया। क्या पूछा जाता है, किस स्टेट में है ये, किस नदी पर है, यही चीज़ें पूछा जाती थी और कुछ नहीं पूछा जाता था। या फिर इससे जो है तो कौन कौन से जो है तो इससे क्या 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 बेनिफिट कौन कौन से स्टेट लेते हैं। ये इलेक्ट्रिसिटी के लिए बिल्कुल ये बताया गया है कि इलेक्ट्रिसिटी के लिए मतलब इसमें ज़्यादातर इलेक्ट्रिसिटी का काम कर रहा है। नर्मदा नदी पर के तट पर है, है ना। ये कौन है? सरदार सरोवर डैम है, ये आप याद रखिएगा। इसमें मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और राजस्थान, यहाँ पर देखिए वहाँ पर जो है तो इलेक्ट्रिसिटी, वहाँ पर बिजली का आपूर्ति की जाती है। और यहाँ पर यदि आप जनरल फैक्ट देखना चाहते हैं तो देखिए राज्य में प्राचीन सिंधु घाटी सभ्यता के कुछ स्थल शामिल हैं, जैसे कौन है यहाँ पर सिंधु प्राचीन घाटी सिंधु सभ्यता के स्थल इसमें शामिल है गुजरात में कौन, जैसे लोथल है, धौलावीरा है और गोला धौराओं, ये जो है तो वहाँ के क्या है प्राचीन स्थल है। माना जाता है कि लोथल दुनिया के पहले समुद्रों में से एक है। मतलब इसमें यह बताया माना जाए लोथल, लोथल दुनिया के पहले समुद्र, मतलब लोथल जो है तो समुद्री एरिया थी या समुद्र था, ये माना जाता है जो सबसे पहली एरिया कौन थी, लोथल थी। और देखिए गुजरात के तटीय शहर मुख्य रूप से भरूच और खंभात, मौर्य और गुप्त शासकों के बंदरगाह और व्यापारिक केंद्रों के रूप में कार्य करते थे। ये देखिए जो गुजरात का जो तट है उसमें थे भरूच और खंभात जो है तो मौर्य शासक, मौर्य और गुप्त शासक जो थे उनके बंदरगाह व्यापार जो आपस में व्यापारें करते थे, मौर्य शासक और गुप्त शासक जो आपस में व्यापार करते थे किससे, भरूच और खंभात जो है थे समुद्री तट उनका मुख्य व्यापारिक केंद्र हुआ करता था। बिहार और नागालैंड के साथ गुजरात शराब की बिक्री पर प्रतिबंध लगाने वाला तीन राज्यों में से एक। ये ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप बिल्कुल ये इस क्वेश्चन को तो आप एकदम जहान में उतारिए और बिल्कुल जानिए क्या इसमें बताया गया है। बिहार और नागालैंड, along Bihar Nagaland Gujarat once the three Indian state, ये जो है तो क्या बता रहा है कि बिहार नागालैंड के बाद गुजरात जो है तो शराब पर बिल्कुल जो है तो क्या लगा चुका, प्रतिबंध लगा चुका है। यहाँ पर शराब की बिक्री नहीं होती है। सर शराब की बिक्री पर तो पूरे देश में प्रतिबंध लगना चाहिए, लेकिन क्या है गवर्नमेंट बंद करती है एक बार और फिर दोबारा चालू करती है। और देखते हैं कोरोना काल में भी वो दिल्ली में जो हुआ था शराब के कितनी लंबी लंबी कोरोना काल में भी लाइन लगी थी, वो दोपहर में वो छतरी ले लेकर लोग रोडों पर शराब ले रहे थे। चलिए वहाँ की खैर चीज़ उनको छोड़िए। अब ये देखिए गुजरात में गिर वन नेशनल पार्क दुनिया में एशियाई शेर की एकमात्र जंगली आबादी का घर। क्या गुजरात में Gir Gir one national park, Gir one national park जो गुजरात में है दुनिया में एशियाई शेर, एशियाई शेर जो दुनिया में पाए जाते हैं तो केवल एक ही स्थान पर पाए जाते हैं, वो कहाँ पर पाए जाते हैं, गुजरात में, जो है कि गिर वन राष्ट्रीय उद्यान, राष्ट्रीय नेशनल पार्क में जो है तो गुजरात में इसमें जहाँ पर एशियाटिक शेर शेर पाए जाते हैं। अब देखिए यहाँ पर यदि फेस्टिवल देखते हैं गुजरात के कौन से हैं, <clears throat> रान उत्सव है, रान उत्सव ये जो है यह है कौन से, कुछ कुछ डिस्ट्रिक्ट में ये मनाया जाता है, ये याद रखना। फिर कौन सा है इंटरनेशनल काइट फेस्टिवल, ये ये इंटरनेशनल काइट फेस्टिवल मतलब ये अहमदाबाद में मनाया जाता है, वो पतंग वाला, पतंग वाला जो है फेस्टिवल इंटरनेशनल काइट फेस्टिवल होता है, जो पतंग जिसमें आतिशबाजी की जाती है वो अहमदाबाद में मनाया जाता है। शामला जी फेयर ये कहाँ मनाया जाता है, अरवल्ली डिस्ट्रिक्ट में मनाया जाता है, ये याद रखने का। भावनाथ मनदेव मेला ये कहाँ पर मनाया जाता है? ये भावनाथ टेम्पल के पास मनाया जाता है, याद रखिएगा। और मोधेरा डांस फेस्टिवल, ये मोधेरा डांस फेस्टिवल ये भी आप याद रखना, जो कि है कि सन टेम्पल मोधेरा में ये मनाया जाता है। ये आपको क्वेश्चन याद होना चाहिए। आगे देखिए, यदि डांस गुजरात के आप देखें हैं कौन सा है? भाभी डांस है, डांडिया है, गरबा है, पडरा है, टिपानी। इसमें कौन सा क्वेश्चन में एग्जाम में पूछा जाता है? इसमें डांडिया पूछा जाता है, गबरा गरबा पूछा जाता है। बस ये दो क्वेश्चन जो है तो आप बिल्कुल याद रखिएगा, ये क्या है एग्जामों में काफ़ी ज़्यादा बार रिपीटेड हो चुकी हैं। यदि आप इंपॉर्टेंट यहाँ के नेशनल पार्क देखते हैं तो कौन से गिर नेशनल पार्क है, जहाँ पर जो किसके लिए एशियाटिक शेरों शेरों के लिए प्रसिद्ध। एग्जाम में कैसा क्वेश्चन पूछा जाता है, भारत में वहाँ कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है जो गिर जो है तो एशियाटिक शेरों के लिए प्रसिद्ध है या दुनिया में एशियाटिक शेरों के लिए प्रसिद्ध, तो वहाँ पर गिर राष्ट्रीय उद्यान होगा, ये आप याद रखिएगा। ऐसा इसको घुमाकर क्वेश्चन बिल्कुल एग्जाम में इस बार आएगा ही, ये आपको याद होना चाहिए। कौन सा? गिर नेशनल पार्क एशियाटिक शेरों के लिए प्रसिद्ध है। या फिर इसके बाद ये है, देखिए ये है एक जम्बू घोदरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, ये है, ये अब जो है वर्ल्ड एशियन सेंचुरी, ये exam point of base important है, इसमें आपको बता देता हूँ, ये इंपॉर्टेंट है, एक ये इंपॉर्टेंट है, और ये कुछ ग्रेट इंडियन ये जो है थे ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप इनको भी, इन तीन को आप बिल्कुल लर्न करिएगा और इन तीन को आप छोड़ भी दोगे तो ज़्यादा कोई वो नहीं है। ये एग्जाम पॉइंट ऑफ बेस से इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। अब देखिए यूनेस्को की जो है तो वर्ल्ड हेरिटेज विश्व धरोहर में जो है तो गुजरात की कौन कौन सी चीज़ें ली गई हैं इसके बारे में आपको यहाँ पर बताया गया है। यूनेस्को वर्ल्ड यूनेस्को <clears throat> की विश्व धरोहर में कौन कौन सी ली गई, ये देखिए लिया गया है, क्या लिखा गया है चंपानियर, ये देखिए ये लिया गया, कब से कब लिया गया है पार्क जो है तो 2004 में जो है तो ये सबसे पहले लिया गया था, पावगढ़ में है जो ये लिया गया था। फिर इसके बाद आप देखिए कौन सा लिया गया है, रानी की बाब, ये रानी की बाब कब से लिया है 2014 में रानी की बाब लिया गया था। ये देखिए अच्छे से देखिए, ये पूरा रानी की बाब 2014 में लिया गया था वर्ल्ड हेरिटेज में। आप बताइएगा कि ये नोट है किस नोट में, कितने रुपए की नोट में, कितने रुपए की नोट में जो है तो रानी की बाव का जो है तो इमेज है, आप बताइएगा। एक एग्जाम में आता है क्वेश्चन, आप कमेंट करके बताइएगा, नहीं तो फिर मैं आपको तो बताऊंगा ही। ये, ये देखिए कौन सा हिस्टोरिक सिटी ऑफ अहमदाबाद, अहमदाबाद जो है तो हिस्टोरिक सिटी अहमदाबाद को वर्ल्ड हेरिटेज में लिया गया, कब लिया गया तो 2017 में। ये भी देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। अब यहाँ के यदि आप जीआई टैग देखना चाहते हैं तो कौन से यहाँ से भैला वाइट है, गिर केसर है, कछार स्वाली है, कुठन यूनिवर्सिटी है, पटोला साड़ी है, संखेड़ा फॉर्चून है, सूरत जारी गिफ्ट है, तंगेलिया स्वाल है। ये जो है तो यहाँ के क्या है जीआई टैग है, ये भी आप याद रखिएगा। यहाँ पर देखिए ये क्या है, mountain national national important in Gujarat है। यहाँ पर कौन कौन से है, बोरसाद स्टेपवेल आनड़ है, तलाजा कोवेस भन भावनागर ये है। आप ये टोम्ब ऑफ सिकंदर ये है देखिएगा, और ये नगीना मस्जिद ये भी है, कोलिका माता टेम्पल ये है, गोप टेम्पल है ये कहाँ पर है, जामनगर में। गोप टेम्पल इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछा गया था। धंग कैब राजकोट, ये एग्जामों में क्वेश्चन अक्सर पूछे गए हैं। फ्रेंड्स आशा करता हूँ आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। यदि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आती है, इसमें कुछ और इंक्लूड करना है या फिर इसमें कुछ आपको कमी लगती है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो फ्रेंड के साथ शेयर करिए, लाइक करिए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करना है तो आप चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब करिए। फ्रेंड्स मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट क्लास में ग्यारह बजे, जिसमें आपको आज नंबर सिस्टम का पार्ट मैं थर्ड पढ़ाऊँगा, बिल्कुल यूनिट डिजिट आप वो भी आकर क्लास देखिएगा। मिलता हूँ फ्रेंड्स नेक्स्ट क्लास में STUDY WITH MATH में।